नमस्कार, आप सभी दोस्तों का एक बार फिर से स्वागत है STUDY SKILL CENTER के इस YouTube चैनल पर। दोस्तों HP Police exam 2022 की जो हमारी सीरीज़ चली हुई है MockTest, उसमें आज मैं आपके लिए दो इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स मैंने कवर करे हुए हैं। उसमें जो हमारे प्रमुख नारे, इंपॉर्टेंट स्लोगन्स और जो इम्पोर्टेंट अवार्ड, प्रमुख पुरस्कार जो 2021 में, चाहे वो नोबेल पुरस्कार हो, चाहे खेलों के क्षेत्र के हो, चाहे साहित्य के क्षेत्र के हो, सारे मैंने इम्पोर्टेंट जो अवार्ड्स हैं उनको कवर करने की कोशिश की हुई है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का हमारा वीडियो। अगर आप चैनल में नए जुड़े हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें। दोस्तों मेरी कोशिश है कि मैं आपके एग्ज़ाम से पहले जितने भी जो इम्पोर्टेंट टॉपिक्स है उनको कवर करूं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा जो टेस्ट है। तो फर्स्ट जो है हमारे प्रमुख स्लोगन से इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं। तो पहला जो हमारा क्वेश्चन है वो है पूर्ण स्वराज का नारा किसने दिया था? तो पूर्ण स्वराज का नारा जो दिया था, आपके पास चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर दिए गए हैं। तो इसमें जो आपका सही उत्तर होगा वो होगा ऑप्शन डी, पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। दोस्तों पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा पूर्ण स्वराज का नारा दिया गया था। अगर मैं इस नारे की बात करूं दोस्तों, उन्नीस सौ उनतीस को एक अधिवेशन हुआ था भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का, वो हुआ था लाहौर अधिवेशन। तो उस अधिवेशन में रावी नदी के तट पर जो है झंडा फहराया गया था और जो स्वतंत्रता का जो लक्ष्य रखा था वो पूर्ण स्वराज रखा गया था। तो वो जो हुआ था दोस्तों, तो इसी कारण जो प्रत्येक वर्ष है 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस के रूप में मनाने का भी फैसला इसी अधिवेशन में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लिया गया था और पूर्ण स्वराज का नारा भी जो दिया गया था जवाहरलाल नेहरू के द्वारा दिया गया था। तो नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है वो है वेदों की ओर लौटो, ये नारा किसने दिया था? तो वेदों की ओर लौटो जो नारा दिया था, तो चार ऑप्शन आपके पास यहाँ दिए गए हैं। तो इसमें जो आपका सही आंसर होगा वो होगा दोस्तों स्वामी दयानंद सरस्वती के द्वारा। ऑप्शन ए होगा इसका राइट आंसर, स्वामी दयानंद सरस्वती के द्वारा वेदों की ओर लौटो ये नारा दोस्तों दिया गया था। तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, यह नारा किसने दिया था? तो तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, तो ये नारा जो दिया गया दोस्तों ये दिया था सुभाष चंद्र बोस। ऑप्शन सी होगा इसका राइट आंसर, सुभाष चंद्र बोस के द्वारा दोस्तों ये नारा दिया गया था, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है विजय विश्व तिरंगा प्यारा। तो विजय विश्व तिरंगा प्यारा का नारा किसने दिया था? दोस्तों चार ऑप्शन आपके पास स्क्रीन पर दिए गए हैं, तो इसमें जो आपका सही आंसर रहेगा वो है श्यामलाल गुप्ता पार्षद। तो आपने ये याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। श्यामलाल गुप्ता पार्षद के द्वारा विजय विश्व तिरंगा प्यारा ये नारा दोस्तों दिया गया था। तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है स्वराज हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है का नारा किसने दिया था? तो स्वराज हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है, ये जो नारा दिया था दोस्तों ये दिया था बाल गंगाधर तिलक के द्वारा। ऑप्शन डी होगा इसका राइट आंसर। बाल गंगाधर तिलक के द्वारा ये नारा दिया गया था, स्वराज हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है। तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, ये जो नारा दिया गया था ये सुभाष चंद्र बोस के द्वारा दिया गया था। ऑप्शन ए होगा इसका राइट आंसर, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, सुभाष चंद्र बोस के द्वारा। तो नेक्स्ट है वो है साम्राज्यवाद का नाश हो। तो ये नारा किसके द्वारा दिया गया था? तो साम्राज्यवाद का नाश हो, तो आपके पास चार ऑप्शन है, तो इसका जो सही आंसर है वो है भगत सिंह के द्वारा। दोस्तों शहीद भगत सिंह के द्वारा ये नारा दिया गया था, साम्राज्यवाद का नाश हो। तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है कर मत दो। तो कर मत दो का जो नारा दिया था वो दिया था दोस्तों विनोबा भावे। ऑप्शन ए होगा इसका सही उत्तर, विनोबा भावे। सॉरी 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 दोस्तों, कर मत दो का नारा जो दिया था वो दिया था सरदार वल्लभ भाई पटेल के द्वारा। दोस्तों जो खेड़ा सत्याग्रह गुजरात में हुआ था तो उसका नेतृत्व जो है सरदार वल्लभ भाई पटेल के द्वारा किया गया था। और उसी जो आंदोलन के चलते जो सरदार वल्लभ भाई पटेल को जो वहाँ खेड़ा की जो महिलाएं थी उन्होंने सरदार की उपाधि वल्लभ भाई पटेल को दी थी और कर मत दो का नारा भी दिया था सरदार वल्लभ भाई पटेल के द्वारा। तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है संपूर्ण क्रांति। तो संपूर्ण क्रांति का नारा ये किसने दिया था? तो संपूर्ण क्रांति का नारा जो दिया था ये आपके पास चार ऑप्शन है, तो इसमें जो सही उत्तर है आपका वो है जयप्रकाश नारायण के द्वारा। तो संपूर्ण क्रांति का जो नारा दिया था वो दिया था जयप्रकाश नारायण के द्वारा। तो नेक्स्ट है वो है मारो फिरंगी को। मारो फिरंगी को यह नारा किसने दिया था? तो मारो फिरंगी को यह नारा जो दिया था दोस्तों ये दिया था मंगल पांडे ने। दोस्तों मंगल पांडे अब अगर आप याद करिए तो अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति हुई थी तो उस क्रांति में जो शहीद होने वाले फांसी पर जो है लटकाए जाने वाले पहले जो क्रांतिकारी थे मंगल पांडे थे और उन्होंने ही ये नारा दिया था मारो फिरंगी को। तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तां हमारा, ये वचन किसने दिया था? तो सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तां हमारा ये दिया था दोस्तों इकबाल ने। ऑप्शन ए होगा इसका सही आंसर। तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है Who lives if India die, तो who lives if India dies का ये वचन, ये जो नारा दिया था दोस्तों, ये किसके द्वारा दिया गया था? तो ये दिया गया था पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। ऑप्शन डी होगा इसका राइट आंसर, पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा दोस्तों ये नारा दिया गया था, who lives if India dies. तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था? तो जय जवान जय किसान का ना, जो नारा दिया था दोस्तों वो दिया था हमारे लाल बहादुर शास्त्री। ऑप्शन डी होगा इसका सही आंसर, जय जवान जय किसान का नारा लाल बहादुर शास्त्री। दोस्तों इसी के साथ एक और नारा है जय जवान जय किसान और जय विज्ञान, तो ये जो दिया था अटल बिहारी वाजपेयी के द्वारा दिया गया था और जय जवान जय किसान का नारा ये लाल बहादुर शास्त्री के द्वारा दिया गया था। तो नेक्स्ट है भारत छोड़ो का नारा किसने दिया था? तो भारत छोड़ो का नारा जो दिया था दोस्तों ये महात्मा गांधी के द्वारा दिया गया था, जो भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान, जो कि दोस्तों आठ अगस्त आठ अगस्त 1942 को भारत छोड़ो आंदोलन आरंभ हुआ था और महात्मा गांधी ने इस आंदोलन का नेतृत्व किया था। तो उसी आंदोलन के दौरान इन्होंने ये नारा दिया था भारत छोड़ो। तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है जय हिंद का नारा किसने दिया था? तो जय हिंद का जो नारा दिया था वो दिया था सुभाष चंद्र बोस के द्वारा। ऑप्शन सी होगा इसका राइट आंसर, सुभाष चंद्र बोस के द्वारा जय हिंद का नारा दिया गया था। तो नेक्स्ट है करो या मरो का नारा। तो करो या मरो का नारा भी दोस्तों महात्मा गांधी के द्वारा भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान 1942 को ये दिया था, करो या मरो। तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है दिल्ली चलो का नारा किसने दिया था? तो दिल्ली चलो का जो नारा दिया था वो दिया था दोस्तों सुभाष चंद्र बोस के द्वारा। ऑप्शन बी होगा इसका राइट आंसर, सुभाष चंद्र बोस के द्वारा दिया गया था दिल्ली चलो का नारा। तो नेक्स्ट है इनकलाब जिंदाबाद। तो इनकलाब जिंदाबाद का नारा ये जो दिया गया दोस्तों भगत सिंह के द्वारा ये दिया गया था इनकलाब जिंदाबाद। दोस्तों जब असेंबली हॉल में जब बॉम्ब फेंके थे भगत सिंह के द्वारा तो उसी दौरान ये नारा दिया था इनकलाब जिंदाबाद। तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है जय जगत का नारा किसके द्वारा दिया गया था? तो जय जगत का जो नारा दिया गया था दोस्तों ये दिया गया था विनोबा भावे के द्वारा। ऑप्शन ए होगा इसका राइट आंसर, विनोबा भावे के द्वारा जय जगत का नारा दिया गया था। तो नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट स्लोगन है वो है वंदे मातरम का नारा। तो वंदे मातरम का नारा जो दिया गया था तो आपके पास चार ऑप्शन है, वो ये दिया था बंकिम चंद्र चटर्जी के द्वारा दोस्तों वंदे मातरम जो कि भारत का राष्ट्रीय गीत है वंदे मातरम, तो बंकिम चंद्र चटर्जी के द्वारा ये नारा दिया गया था, बंकिम चंद्र चटर्जी। और ये दोस्तों वंदे मातरम का जो ये स्लोगन है ये बंकिम चंद्र के जो प्रसिद्ध उपन्यास है आनंद मठ से ये दोस्तों लिया गया है वंदे मातरम। तो नेक्स्ट है सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है। तो ये जो स्लोगन दिया था दोस्तों ये दिया गया था सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, ये दिया था राम प्रसाद बिस्मिल के द्वारा। ऑप्शन ए होगा इसका राइट आंसर दोस्तों, राम प्रसाद बिस्मिल के द्वारा दिया गया था सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजुए का दिल में है। तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है साइमन कमीशन वापस जाओ का नारा किसने दिया था? तो साइमन कमीशन का नारा जो दोस्तों दिया था ये लाला लाजपत राय के द्वारा दिया गया था दोस्तों। साइमन कमीशन जो है दोस्तों 1928 में भारत आया था, तो इसी के विरोध में जब लाहौर में प्रदर्शन कर रहे थे लाला लाजपत राय, तो अंग्रेजों जो अंग्रेज की जो पुलिस थी उनके लाठी चार्ज में लाला लाजपत राय जो है शहीद हो गए थे और साइमन कमीशन वापस जाओ का नारा भी उनके द्वारा ही दिया गया था। तो ये थे हमारे दोस्तों इंपॉर्टेंट स्लोगन्स, प्रमुख नारे। अब नेक्स्ट जो हमारा इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो है प्रमुख जो हमारे पुरस्कार हैं 2021 में जो मिले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट जो है हमारा वो है इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार 2021 किससे, किसने जीता है? तो इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार 2021 जो दिया गया है दोस्तों वो दिया गया है प्रथम को। ऑप्शन बी होगा इसका राइट आंसर। दोस्तों जो प्रथम है ये बेसिकली एक एनजीओ है जो कि शिक्षा के क्षेत्र में जो है कार्य करता है, प्रथम एनजीओ। तो इसको ये नारा दिया, ये पुरस्कार दिया गया है इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार 2021। प्रथम ये एनजीओ है और शिक्षा के क्षेत्र में ये कार्य करता है। तो नेक्स्ट जो है वो है वीर चक्र 2021 से सम्मानित किया गया है। तो वीर चक्र जो दोस्तों 2021 में जो वीर चक्र पुरस्कार मिला है तो वो मिला है अभिनंदन वर्धमान को। दोस्तों जो विंग कमांडर थे, जब जो बालाकोट की स्ट्राइक हुई थी तो उन्होंने पाकिस्तान के एफ सिक्सटीन जो एयरक्राफ्ट को गिराया था, विंग कमांडर अभिनंदन वर्धमान को वीर चक्र 2021 के पुरस्कार से दोस्तों सम्मानित किया गया था। तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है भारत का सबसे स्वच्छ शहर का पुरस्कार 2021 में किसको मिला है? तो भारत में दोस्तों 2021 का जो सबसे स्वच्छ शहर का जो पुरस्कार मिला है वो मिला है इंदौर को। और ये इंदौर को दोस्तों लगातार पांचवी बार ये पुरस्कार मिला है, लगातार पांचवी बार इंदौर भारत का सबसे स्वच्छ शहर बना है। तो नेक्स्ट जो इसमें एक और क्वेश्चन बनता है दोस्तों कि भारत का सबसे स्वच्छ जिला 2021 में, तो स्व सबसे स्वच्छ जिले का जो पुरस्कार मिला है वो मिला है सूरत जिला। दोस्तों ये गुजरात का जो जिला सूरत है उसे सबसे स्वच्छ जिले का पुरस्कार मिला है पूरे भारत में। तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है किसे 2021 के लिए UN women police कम police officer of the year award से सम्मानित किया गया? तो यूएन के द्वारा दोस्तों 2021 में पुलिस जो है women police officer of the year का अवार्ड जो दिया गया वो है सांग्या मल्ला। तो सांग्या मल्ला को दोस्तों यूएन के द्वारा women police officer of the year के अवार्ड से सम्मानित किया गया। और ये जो महिला है दोस्तों, ये पुलिस ऑफिसर ये है नेपाल ये संबंधित है और नेपाल की ये पुलिस ऑफिसर है, women police officer of the year UN के द्वारा सांग्या माल्या को। तो नेक्स्ट जो अवार्ड है वो है किसे वर्ष 2021 का प्रतिष्ठित बुकर पुरस्कार प्रदान किया गया? तो बुकर पुरस्कार जो दिया गया दोस्तों 2021 का, ये दिया गया डेमन गुलगट। ऑप्शन सी होगा इसका राइट आंसर दोस्तों। डेमन गुलगट को ये पुरस्कार दोस्तों दिया गया, जो कि जो मैन जो बुकर पुरस्कार है 2021 का, ये साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है। डेमन गुलगट को 2021 का प्रतिष्ठित जो बुकर पुरस्कार प्रदान किया गया। तो नेक्स्ट जो हमारा अवार्ड है वो है नोबेल पुरस्कारों से। अब क्वेश्चन है कुछ, 2021 में चिकित्सा का नोबेल पुरस्कार किसे मिला? तो चिकित्सा के क्षेत्र में 2021 का जो नोबेल पुरस्कार दिया गया तो वो दिया गया दोस्तों आपके ए और वी, ये दोनों ही ऑप्शन है। जैसे डेविड जूलियस को और आर्डेम पटा पोटियन को ये अवार्ड दिया गया। ये दोस्तों दोनों ही ये अमेरिकी जो हैं साइंटिस्ट हैं, अमेरिकी साइंटिस्ट, इन दोनों को ये चिकित्सा के क्षेत्र में जो 2021 का नोबेल पुरस्कार दिया गया, डेविड जूलियस और आर्डेम पोटाटियन को ये अवार्ड मिला दोस्तों। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है 2021 में भौतिकी का नोबेल पुरस्कार किसे मिला? तो 2021 में जो भौतिकी के क्षेत्र में जो नोबेल पुरस्कार मिला दोस्तों वो मिला है आपका स्यूकोरो मनावे को। स्यूकोरो मनावे ऑप्शन ए दोस्तों, ये जापानी साइंटिस्ट है दोस्तों, इनको ये अवार्ड मिला भौतिकी के क्षेत्र में। जो 2021 का जो नोबेल पुरस्कार मिला वो मिला स्यूकोरो मनावे को, जो कि एक जापानी साइंटिस्ट है। तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है 2021 में रसायन के क्षेत्र में जो नोबेल किसको मिला? तो 2021 में जो रसायन का नोबेल पुरस्कार जो है वो किसको मिला? तो वो मिला दोस्तों, इसका भी ऑप्शन जो होगा हमारा वो है ऑप्शन डी, ए और बी दोनों को, बेंजामिन लिस्ट और डेविड मैकमिलन को। बेंजामिन लिस्ट और डेविड मैकमिलन को 2021 का जो रसायन का के क्षेत्र में दोस्तों नोबेल पुरस्कार मिला। ये जो बेंजामिन लिस्ट है दोस्तों ये हमारे जर्मनी के हैं और जो डेविड मैकमिलन है ये यूएसए के साइंटिस्ट है। तो इनको संयुक्त रूप से रसायन के क्षेत्र में 2021 का नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया। तो नेक्स्ट है क्वेश्चन दोस्तों, 2021 में साहित्य का नोबेल पुरस्कार किसे मिला? तो साहित्य के क्षेत्र में 2021 का जो नोबेल पुरस्कार मिला इसका जो सही आंसर है आपका वो है option number B Abdul Razak Gurnah. Abdul Razak Gurnah दोस्तों ये तंजानिया, तो ये दोस्तों तंजानिया से ये कंट्री से बिलोंग करते हैं। तंजानिया से अब्दुल रजाक गुरना को साहित्य का नोबेल पुरस्कार 2021 प्रदान किया गया। और दोस्तों मैं एक बात बताना चाहूँगा कि भारत के जो प्रथम नोबेल पुरस्कार विजेता हैं वो हैं रविंद्रनाथ टैगोर। उन्हें भी साहित्य के क्षेत्र में ही नोबेल पुरस्कार दिया गया था। तो 1913 में उनको ये पुरस्कार दिया था उनकी रचना गीतांजलि के लिए। तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है तिरानवा ऑस्कर अवार्ड 2021 किसे सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड मिला? तो ऑस्कर अवार्ड जो 2021 में जो दिए गए नाइन्टी थर्ड, तो उसमें सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड जो मिला वो मिला नो मैन लैंड को दोस्तों। ऑप्शन ए होगा इसका राइट आंसर। तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है सतासठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में किसे सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार मिला? दोस्तों जो सतासठवां जो राष्ट्रीय फिल्म अवार्ड 2021 में जो दिया जाता है उसका जो अवार्ड दिया गया वो मनोज वाजपेयी को दिया गया। ऑप्शन ए होगा इसका राइट आंसर। मनोज वाजपेयी को राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2021 का जो अवार्ड दिया गया। और कंगना रानावत को सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का और सर्वश्रेष्ठ जो अभिनेता मनोज वाजपेयी। तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। कुंजवा दादा साहेब फाल्के अवार्ड किससे सम्मानित किया गया? जो इक्यावन इक्यावनवा दादा साहेब फाल्के अवार्ड दोस्तों ये फिल्म जगत के क्षेत्र में भारत का सबसे बड़ा पुरस्कार है दादा साहेब फाल्के अवार्ड। तो ये जो दिया गया दोस्तों इक्यानवा, ये दिया गया रजनीकांत को दोस्तों 2021 का जो है दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित किया गया। दोस्तों दादा साहेब फुल जो फाल्के पुरस्कार है जो सबसे पहले मिला था वो देविका रानी रोरी को सबसे पहला जो दादा साहेब फाल्के अवार्ड मिला था। और इस वर्ष का जो इक्यावन जो दादा साहेब फाल्के अवार्ड 2021 ये रजनीकांत को दिया गया। तो नेक्स्ट जो अवार्ड है वो है इस वर्ष 2021 के लिए किन पांच व्यक्तियों को रेमन मैग्सेसे अवार्ड 2021 से सम्मानित किया गया? तो मैग्सेसे अवार्ड दोस्तों इसे एशिया का नोबेल भी दोस्तों इसे कहा जाता है, एशिया का नोबेल पुरस्कार जो रेमन मैग्सेसे अवार्ड तो इस वर्ष जो दिया गया दोस्तों ये पांच व्यक्तियों को मिला गया। और ये पांच व्यक्ति हैं मोहम्मद अमजद साहिब पाकिस्तान के, फिर सऊदी कादरी बांग्लादेश के, Steven Munki South East Asia के और वॉच डॉगक इंडोनेशिया के और रॉबर्ट वेलन फिलीपींस के। तो इन पांच व्यक्तियों को दोस्तों रेमन मैग्सेसे अवार्ड जो 2021 का दिया गया है, जिसे एशिया का नोबेल पुरस्कार भी कहा जाता है। तो इस साल दोस्तों किसी भी भारतीय को रेमन मैग्सेसे अवार्ड प्रदान नहीं किया गया है। तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है किस राज्य ने ई पंचायत पुरस्कार 2021 प्राप्त किया? तो ई पंचायत पुरस्कार 2021 का जो अवार्ड मिला वो मिला है उत्तर प्रदेश को। ऑप्शन ए होगा इसका राइट आंसर। तो ई पंचायत पुरस्कार 2021 ये मिला है उत्तर प्रदेश को।
तो नेक्स्ट जो अवार्ड है अब कुछ स्पोर्ट्स से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट अवार्ड है जो 2021 में मिले तो वो है एथलीट, एथलेटिक्स से जुड़े किस खिलाड़ी को मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार 2021 मिला? तो मेजर ध्यानचंद, दोस्तों अब जो हमारा स्पोर्ट्स अवार्ड है, जो सबसे बड़ा भारत का स्पोर्ट्स अवार्ड है, वो पहले राजीव गांधी खेल रत्न हुआ करता था, लेकिन इस वर्ष जो खेल दिवस मनाया जाता है दोस्तों वो उनतीस अगस्त को मनाया जाता है। तो इस खेल रत्न का जो अब नाम बदल कर रखा गया है मेजर ध्यानचंद खेल रत्न, इसका नया नाम है, जो पुराना नाम इसका था राजीव गांधी खेल रत्न से बदल कर। तो इस वर्ष का जो एथलेटिक्स में जो खेल रत्न का पुरस्कार दिया गया दोस्तों नीरज चोपड़ा को दिया गया। दोस्तों आप सभी को पता है कि इन्होंने टोक्यो ओलंपिक में जो है स्वर्ण पदक भारत, भारत के लिए जीता था भाला फेंक में। तो जेवलिन थ्रोअर हैं ये भारत के, और ओलंपिक्स में गोल्ड मेडल भी जीत चुके हैं इस बार, और इनको 2021 में एथलेटिक्स के क्षेत्र में दोस्तों खेल रत्न पुरस्कार दिया गया है। तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, किस कुश्ती खिलाड़ी ने मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड पुरस्कार 2021 जीता? तो किस कुश्ती खिलाड़ी को 2021 में जो है खेल रत्न अवार्ड दिया गया? तो वो दिया गया दोस्तों रवि कुमार दहिया को। तो रवि कुमार दहिया को इस वर्ष 2021 में कुश्ती के जो खिलाड़ी हैं रवि दहिया, इनको खेल रत्न अवार्ड जो है दिया गया है। तो आपको पता है कि दोस्तों इन्होंने टोक्यो ओलंपिक जो में जो है सिल्वर मेडल भारत के लिए जीता, तो इनको 2021 में कुश्ती खिलाड़ी को रवि कुमार दहिया को जो है खेल रत्न अवार्ड दिया गया। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने किस मुक्केबाजी को मेजर ध्यानचंद पुरस्कार 2021 दिया? तो किस मुक्केबाजी, मुक्केबाज जो खिलाड़ी है उनको 2021 में मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार दिया गया? तो दोस्तों वो दिया गया है लवलीन को। दोस्तों आप सभी को पता है कि लवलीन जो है टोक्यो ओलंपिक में जो है इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता है दोस्तों। तो टोक्यो ओलंपिक में ब्रॉन्ज मेडल लवलीन वो को दोस्तों जो है हमारा 2021 में ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार दिया है। ये लवलीन जो है दोस्तों ये हमारे असम से संबंधित है, असम राज्य से। तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है, किन हॉकी खिलाड़ियों ने मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार 2021 पाया? तो दोस्तों दो इस बार दो टोटल अगर मैं बात करूं तो तेरह खिलाड़ियों को है मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड दिया गया है। तो उसमें दो हमारे हॉकी टीम के भी खिलाड़ी हैं, तो वो हैं हमारे पी आर श्रीजेश और मनप्रीत सिंह। जो मनप्रीत सिंह भारतीय हॉकी टीम के कप्तान हैं और पी आर श्रीजेश दोस्तों ये भारतीय हॉकी टीम के गोलकीपर थे 2020 टोक्यो ओलंपिक में। तो इन दोनों खिलाड़ियों को, हॉकी खिलाड़ियों को जो है खेल रत्न अवार्ड 2021 से नवाजा गया था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, किन पैरा शूटिंग खिलाड़ियों ने वर्ष 2021 में मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार जीता। दोस्तों आप सभी को पता है कि 2021 में पैरा ओलंपिक भी जो टोक्यो जापान में हुए तो उसमें जो स्वर्ण पदक जीतने वाले जो हमारे खिलाड़ी है वो है अवनी लेखरा और मनीष नरवाल। तो अवनी लेखरा और मनीष नरवाल को 2021 में ये पैरा खिलाड़ियों को दोस्तों मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार जो है दिया गया है। तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है, राष्ट्रपति ने किस क्रिकेटर क्रिकेटर को मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया? तो राष्ट्रपति ने किस क्रिकेटर को 2021 में खेल रत्न अवार्ड दिया दोस्तों? वो दिया है दोस्तों मिताली राज, ये भारतीय महिला क्रिकेट खिलाड़ी और भारतीय महिला क्रिकेट टीम की कप्तान है और इन्होंने हाल ही में एक माइलस्टोन किया। ये दुनिया की पहली खिलाड़ी, महिला खिलाड़ी बनी वनडे में दस हज़ार रन पूरे करने वाली। तो इनको जो है खेल रत्न पुरस्कार दिया गया मिताली राज। तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है, किस फुटबॉलर को मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार 2021 मिला? तो फुटबॉलर को मिला दोस्तों, वो मिला सुनील छेत्री को दोस्तों 2021 में जो फुटबॉलर हैं मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड से नवाजा गया। तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने किन खिलाड़ियों को अर्जुन अवार्ड दिए? तो दोस्तों अर्जुन अवार्ड की मैं अगर बात करूं तो इस वर्ष 35 खिलाड़ियों को अर्जुन अवार्ड दिए गए हैं। उनमें से कुछ इंपॉर्टेंट जाने पहचाने नाम है तो वो मैं आपके लिए बता रहा हूँ। सिमरनजीत कौर मुक्केबाजी में, शिखर धवन क्रिकेट में, संदीप नरवाल कबड्डी में, अंकिता रैना टेनिस में, दीपक पुनिया कुश्ती में, हरमनप्रीत सिंह हॉकी में, रुपिंदर पाल सिंह हॉकी में, अमित रोहिदास हॉकी में, वीरेंद्र लाकड़ा हॉकी में, मनदीप सिंह हॉकी में, ललित कुमार उपाध्याय हॉकी में, वरुण कुमार दोस्तों ये हिमाचल प्रदेश के चंबा जिले से संबंधित है, इनको भी हॉकी में अवार्ड मिला, और सिमरनजीत हॉकी में, और निषाद कुमार दोस्तों ये भी हमारे जिला ऊना से संबंधित है, निषाद कुमार, इन्होंने भी पैरा ओलंपिक में जो 2021 में जो टोक्यो जापान में हुए उन्होंने जो है सिल्वर मेडल जीता, और शरद कुमार ये भी पैरा एथलेटिक्स। तो ये जो कुछ इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं जिन्हें अर्जुन अवार्ड 2021 से दोस्तों नवाजा गया है। तो ये थे हमारे आज का वीडियो दोस्तों, जिसमें हमने डिस्कस किया प्रमुख स्लोगन और जो प्रमुख पुरस्कार 2021 में जो कि प्राप्त हुए थे। दोस्तों I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। तो वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करिएगा और, और वीडियो और चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा। धन्यवाद।